पहले स्टीमर वाला पुल था, तब कहते थे मछली है इसलिए पुल नहीं बन रहा, और वो टूट गया।
हाँ हाँ हाँ।
अब दो ब्रिज बन गए, फिर भी मछली का पता नहीं।
क्या नाम बहन जी आपका?
दामनी।
अच्छा, कहाँ से आए हुए हैं?
लसड़ा से।
कितने गांव पड़ते हैं उस पर?
लगभग 4-5 गांव पड़ते हैं।
तो क्या आपने कभी सुना था कि ये भंडारे से पहले यहाँ पे खेती इतनी अच्छी नहीं होती थी?
नहीं।
हाँ सही हाँ, सही।
सुना होगा आपने। भंडारे से पहले यहाँ अनाज की पैदावारी नहीं होती थी और अब ज्यादा हो रही है।
हाँ सही है।
सही बात है। उठाइए बाबू, उठाइए इनको, उठाइए। रास्ता सही नहीं है। ये देखिए गाड़ी अभी गिर गई थी और ये भाई साहब जो है कहीं लगा तो नहीं है। अरे वहाँ रामायण चल रही है, भागवत चल रही है, गब्बर कहाँ से आ गए? तो यहाँ पे ब्रिज बनना चाहिए कि नहीं?
बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए।
बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना अच्छा सर ये बताइए, यहाँ ब्रिज बनना चाहिए कि नहीं?
ब्रिज तो बहुत जरूरी है सर।
आपके गाँव में Karu Baba ka Bhandara कितने वर्षों से हो रहा है?
ये 21वां वर्ष है।
जो यहाँ छोटी बोट है जिन्हें खुशी के मारे झूम रहे हैं न, पर अब दो दो ब्रिज बन के तैयार हो गए, मछली कहाँ चली गई पता नहीं। <laughs> सही है। हाथ बटाने के लिए बहुत सारे लोग यहाँ से पहुँचते हैं, स्वागत है आपका India deepotsav news चैनल में।
जाते हैं बस।
मैं SP Nishad उम्मीद करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, सेहतमंद होंगे और पूरी तरह से फिट होंगे। इस समय हम उत्तर प्रदेश के बांदा जिला यमुना संगम में यहाँ पे उपस्थित है। नदी और यमुना नदी का यहाँ पे संगम है। यही यमुना नदी है जो एक समय में इसका विकराल रूप देखने को मिलता है। लसड़ा घाट लगता है। 10 फरवरी को लसड़ा में कारू बाबा स्थान है और कारू बाबा स्थान में भव्य भंडारे का आयोजन किया जाता है हर साल 10 फरवरी को। इतनी ज़्यादा तादाद में भीड़ होने वाली है दर्शकों की और भक्तगणों की। यहाँ पे एक नाव चलती है और शायद कल यहाँ पे कुछ और नावों का इंतजाम किया जा सकता है। आज से 30-35 साल पहले की हम बात कर रहे हैं, किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी कि इस घाट में पुल बनेंगे, क्योंकि लोगों का कहना था पहले और हम भी सुनते आए हैं कि जब बात चलती थी यहाँ ब्रिज बनाने की तो ऐसी बातें सुनने को मिलती थी कि यहाँ बहुत बड़ी मछली पड़ी हुई है। कहाँ के रहने वाले हैं?
हम बिनकी के पास पहाड़वापुर।
अच्छा, तो अभी कहाँ जा रहे हैं उस पार?
अब उस पार जा रहे हैं लसड़ा कारू बाबा के मंदिर। यहाँ से वहाँ तक मछली पड़ी है।
जी जी।
अब हमको भी नहीं मछली समझ में आ रही कहाँ है मछली। 10-20 साल पहले की बात है।
जी जी।
यहाँ से पहले स्टीमर वाला पुल था, तब कहते थे मछली है इसलिए पुल नहीं बन रहा, और वो टूट गया।
हाँ हाँ हाँ।
अब दो ब्रिज बन गए, फिर भी मछली का पता नहीं।
कारू बाबा के नाम से याद आया, ये जो कारू बाबा का स्थान है, कहते हैं ये जो भंडारा है, ये ज्यादा नहीं 20-21 साल हुआ शायद, 21 साल।
हाँ, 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 21 साल हुआ।
उससे पहले इस गांव में खेती में कुछ खास नहीं पैदावारी होती थी।
कुछ नहीं पैदावार। यहाँ धुरिया धुरंग रहता था, कहीं होता है कहीं नहीं होता है। अब सब कुछ होने लगा।
अच्छा, कहते हैं भंडारा जब से शुरू हुआ,
हाँ, तब से अधिक अनाज उपलब्ध होने लगा है।
ये सही बात है?
हाँ, ये सही बात है। पता नहीं कितने गांव इकट्ठा हो जाए, या पार से वह पार तक के 2, 4, 10 गांव तो इकट्ठा हो ही जाते।
जी जी।
मदनपुर, चिल्ला, लसड़ा, गोरगवा, बद्धरी, अदरी, पचकौरी, ये सब गांव इकट्ठा हुई के यहाँ भोजन और प्रसादी सब यहाँ होता है।
इसीलिए गांव के लोग खुश खुशहाल हैं।
हाँ, खुशहाल है। हाँ,
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जानकारी देने के लिए। इस घाट की तस्वीरें इसलिए दिखाने आए हैं क्योंकि यहाँ भव्य कल भीड़ होने वाली है और 10 से 15 गांव के जो भक्तगण हैं वो सभी भंडारे का प्रसाद पाने के लिए वहाँ पहुँचने वाले हैं। और कल का जो यहाँ का नज़ारा है, कल की तस्वीरें हैं, वो देखने जैसी होंगी। माताएं बहनें उनसे देखो बात करते हैं। क्या नाम बहन जी आपका?
दामनी।
अच्छा, कहाँ से आए हुए हैं?
लसड़ा से।
लसड़े से। आपके यहाँ कल भंडारा है तो आप क्या कहना चाहेंगे? कितने गांव के लोग आते हैं?
4-5 गांव के लोग आते हैं।
कितने गांव पड़ते हैं उस पर?
लगभग 4-5 गांव पड़ते हैं।
तो क्या नाम बाबू?
विजय।
तो क्या आपने कभी सुना था कि ये भंडारे से पहले यहाँ पे खेती इतनी अच्छी नहीं होती थी?
नहीं।
और भंडारे के बाद चाचा ये बताइए, सही बात है ये कि भंडारे से पहले अनाज की पैदावार इतनी नहीं होती थी?
होने लगी।
हाँ, सही हाँ, सही
सुना होगा आपने? सही बात है। हाँ। क्या नाम है सर आपका?
संदीप सिंह।
अच्छा, आप कहाँ से आए हुए हैं?
कानपुर जिला।
कानपुर से। अभी जहाँ कहाँ रहे हैं?
लफड़ा।
लसड़ा। तो लसड़े में आप भंडारे के लिए जा रहे हैं या फिर आपकी वहाँ पे रिश्तेदारी है?
रिश्तेदारी है।
रिश्तेदारी है।
अच्छा सवाल है।
अच्छा, कितने साल हो गए आपकी शादी?
13 साल।
13-14 साल। 13-14 साल में आपको भी यहाँ की काफी जानकारी होगी। तो ये बात आपने सुनी है कि भंडारे से पहले यहाँ अनाज की पैदावारी नहीं होती थी और अब ज्यादा हो रही है?
हाँ, सही है।
सही बात है? चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये बात काफी हद तक सच है। आज इस बात का कंफर्म कर लेना है कि ये बात सत्य है या नहीं। सर जी अभी कहाँ से आ रहे हैं?
मैं अभी चिल्ला से आ रहा हूँ।
अच्छा, तो सर ये देखिए, उठाइए उठाइए जरा, उठाइए उठाइए बाबू, उठाइए इनको, उठाइए। गाड़ी संभाल के चलाइए।
वो नहीं चला पा
वो नहीं चला पा रहे, रास्ता सही नहीं है। ये भी खास करके यहाँ ध्यान देना चाहिए, जो यहाँ के जवाबदार व्यक्ति हैं, रास्ता यहाँ का सही करवाएं, ये बहुत जरूरी है। देखिए गाड़ी अभी गिर गई थी और ये भाई साहब जो है कहीं लगा तो नहीं है? चलिए बढ़ाइए गाड़ी। तो अभी जहाँ कहाँ रहे हैं उल्टा शाम को आया जाता है मेला घूमने। आप लगता है उसमें भागवत में कुछ भाग लेते हैं? हाँ, चेहरे से पता चल रहा है। चलिए कल मिलेंगे। <laughs> अच्छा, कौन सा रोल प्ले करते हैं? गब्बर। अरे वहाँ रामायण चल रही है, भागवत चल रही है, गब्बर कहाँ से आ गए? चलिए बढ़ाइए।
फिल्म बनाएगा चिल्ला में, मेले में फिल्म बनाएगा।
चिल्ला मेले में यहाँ पे जो रास्ता है वो आप देख सकते हैं कैसे उतार चढ़ाव वाला है और बहुत मुश्किल है, इसलिए हम गाड़ी लेके उस पार जाने को नहीं सोचते, पैदल जाना पसंद करेंगे। हम कभी इतना चढ़ाए उतारे नहीं है। तो भैया है देखो खड़े हुए हैं हथियारे में। क्या नाम है सर?
रामकरण सिंह लाइनमैन।
अच्छा, आज रोज का आना जाना है?
जी।
तो सर यहाँ पे देखो रास्ता तो बहुत खराब है।
सर क्या कर सकते हैं, ये दूसरे सर दूसरा वो पड़ जाता है, हमारा थोड़ा दूसरा है।
जी जी।
और यहाँ के प्रधान दूसरे हैं।
तो यहाँ पे ब्रिज बनना चाहिए कि नहीं?
बनना चाहिए, बनना चाहिए। ब्रिज के लिए ब्रिज पक्का ब्रिज बनना चाहिए।
पक्का ब्रिज, हमने ऐसा सुना है कि यहाँ के जो गाँव के लोग हैं आपके कहते हैं कि ब्रिज बन जाएगा तो हमारी खेती उजड़ जाएगी।
कोई नहीं कहता है, ये सब एक बात है बनाने की।
ब्रिज बनना चाहिए।
ब्रिज बनना बनना चाहिए?
चाहिए। क्या बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना है।
बनना चाहिए,
बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए,
बनना चाहिए, नहीं बनना चाहिए।
नहीं बनना चाहिए। यहाँ से हमारा चौवा बछेरू चाहिए पारे कॉलेज
ये देखो आपके बीच में से निकले कि नहीं निकले?
न बनना चाहिए।
न बनना चाहिए सच में,
हाँ बिल्कुल न बनना चाहिए। हाँ न बनना चाहिए पुल।
पक्का?
हाँ
तो कहाँ से बनेगा अगर आप ऐसा बोलेंगे तो?
न बनी ना, नहीं बनेगा ना, हम ऐसे ही आएंगे।
आपकी अकेले की चलेगी कि सबकी चलेगी?
नहीं बनना चाहिए, क्योंकि बहुत लंबा रेंज पड़ जाता है। अगर हमें बांदा जाना, ललौली जाना होता है, फतेहपुर जाना होता है, तो बहुत लंबा घूम के आना होता है पपेंदा साइड से।
नहीं, सही बात है।
तो इसके लिए हमारा, और यहाँ से भरुआ भी जाना, अगर जाना है यहाँ से तो भी घूमता बहुत ज़्यादा है। यहाँ से भरुआ हमीरपुर सीधा बस जा सकती है। यहाँ से
अगर ब्रिज बन जाए तो शायद आपके गांव में 10 मिनट पहुंच सकते हैं।
2-5 मिनट में।
अभी कितना समय लगता है?
अभी यहाँ कम से कम 1 घंटा लग जाता है नाव में, एक से 1.5 घंटा, 2 घंटा भी लग जाएगा नाव के हिसाब से।
और हमने एक बार जो स्कूली बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, उनसे बात की थी तो वो कहते थे कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा स्कूल में इतना लेट हो जाता है।
डांटते हैं मास्टर उनको लेट होने के कारण।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बढ़ाइए गाड़ी और आगे बढ़ते हैं। और देखो नाव पूरी भर गई है और जा रहे हैं। तो यहाँ पे बढ़ते हैं हम घाट की तरफ और नाव भरी हुई है। आज तो कुछ भी नहीं है, पर कल यहाँ का नज़ारा देखने जैसा होगा जब इस घाट में 15 से 20 गांव के भव्य जो है भक्त गणों का भीड़ होगा यहाँ पे, तब यहाँ की तस्वीरें देखने जैसी होंगी। ये देखिए मेले से लाए हुए खिलौने से मजा कर रहे हैं और ये बड़े बच्चे हैं, छोटे बच्चे नहीं हैं। तो ऐसे भी देखो, ये देखिए कितने का मिला है, कितने का मिला है?
ये 10-10 रुपए का है।
10-10 रुपए के। देखो मेला करके आ रहे हैं हमारे गांव। देखिए लसड़ा के शायद प्रधान जी भी आ रहे हैं, उनसे खास करके हम जानकारी लेंगे। अच्छा सर ये बताइए, यहाँ ब्रिज बनना चाहिए कि नहीं?
ब्रिज तो बहुत जरूरी है सर, ब्रिज इतना जरूरी है,
बनना चाहिए,
बनना चाहिए, बहुत जरूरी है। हमारा मोबाइल
लेकिन अभी
इतना जरूरी है कि
खो गया है।
एक व्यक्ति हमको मिले कि यहाँ ना बने नहीं तो भैंस खा जाएगी हमारा वो खेती।
हमको बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है। आप प्रधान जी से हमारे मुलाकात कीजिए, ये तो बहुत ज्यादा दुखी है इस चीज से।
जी जी जी। हमारे साथ प्रधान जी हैं। सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम संजय सिंह चंदेल है।
सबसे पहले आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि आपके गांव में Karu Baba ka Bhandara कितने वर्षों से हो रहा है?
ये 21वां वर्ष है।
हाँ, 21वां वर्ष बराबर सही है।
21वां। भंडारे से पहले ऐसी बातें सुनने को मिली कि यहाँ पे खेती बहुत कमजोर होती थी।
नहीं, पहले तो पैदावार बहुत कम थी। जब से हमारे यहाँ भंडारा होने लगे तो महाराज करू बाबा की जो आशीर्वाद मिल रहा है, अच्छी फसल हो रही है, सब लोग खुशहाल हैं।
जी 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 जी। अच्छा सर, कितने गांव पड़ जाते हैं उस एरिया में?
अब हमारे यहाँ ये आने वाले 50 गांव आता है यहाँ पे।
अच्छा अच्छा,
30-35 हजार लोगों की भीड़ आती है। इतनी आस्था है लोगों की। बाहर जो आपका फतेहपुर जिला, बांदा जिला, कानपुर जिला, जाने कहाँ कहाँ के लोग आते हैं यहाँ पे।
चलिए। अच्छा सर, यहाँ पे जो असुविधा महसूस होती है यात्रियों को भी और गांव के लोगों को भी, तो ब्रिज के विषय में आप क्या कहना चाहेंगे यहाँ?
नहीं, ब्रिज तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है।
जी
बिना ब्रिज के विकास भी अधूरा है। अगर ब्रिज यहाँ से बन जाता है तो आवागमन का साधन बहुत अच्छा होगा। यहाँ से भी सीधा आप पैलानी डेरा, पैलानी डेरा से कानपुर सीधा जा सकते हैं, अन्य जगह भी जा सकते हैं। ये शॉर्टकट रास्ता पड़ता है। तो मैं तो अपील करूँगा माननीय यहाँ के मंत्री जी से भी, मैंने कहा भी है, उन्होंने आश्वासन भी दिया।
जी जी
हमारे रामकेश निषाद जी जल शक्ति जो मंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि ब्रिज भी बनेगा, पुल बनेगा, रोड भी उन्होंने यहाँ को दे दिया गांव से आपके चिल्ला घाट तक।
जी जी।
तो वो उनका प्रयास मतलब जारी है।
हमारे गांव में बहुत बड़ा विकास दिया, कम से कम नहीं 12 करोड़ की तो परियोजना दे दी जमुना किनारे जो कटान हो रही है।
अच्छा, वो सर जो ये गांव कटते जा रहे थे, पिच बनी है जो।
हाँ, पिच बना रहे हैं, तो उनका प्रयास जारी है। मुझे विश्वास है कि वो काम होना होना है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रधान जी। अच्छा, भक्तगणों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
हमारे का हम सभी भक्तगणों से अपील करते हैं कि सुबह 8 बजे से भंडारा चालू हो जाएगा, सभी लोग आए, प्रसाद खाए वहाँ पे, और रात में रामलीला विशाल धनुष यज्ञ होना है, वो भी देख उसका भी आनंद ले।
जी जी,
और मैं चलूँगा क्योंकि मुझे टाइम हो रहा है अभी करुआ स्थान।
चलिए चलिए चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो प्रधान जी थे हमारे साथ और ब्रिज के विषय में भी। चलिए देखो नाव भर के जा रही है, तो सभी लोग अभी चल दिए हैं, प्रधान जी को लेके जाइए। देखिए कल जो है इसी तरह से जो भक्तगण हैं ये नाव में जाएंगे। अच्छा सर, कल कुछ और नाव का इंतजाम किया जाएगा क्या?
नहीं, नाव का ये है, कई लोग हैं यहाँ पे, आप देखिए जो छोटी छोटी नाव है सारी चलेंगी, कम से कम 10-15 नाव चलेंगी।
तो 10 से 15 नावों का इंतजाम। जी
प्रशासन से भी हमने कह के अभी उनको जो है निमंत्रण दे के आए हैं कि सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित करें हमारे घाट की।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद जानकारी देने के लिए। तो कल यहाँ पे एक नाव से काम नहीं चलेगा, वो छोटी नावें आप देख रहे हैं, ये नावें भी चलाई जाएंगी यहाँ पे। और भी बहुत सारी नाव हैं जो यहाँ छोटी बोट है जिन्हें सुर्री कहा जाता है। देखो ये भैया कूद के आए हैं, जा रहे हैं क्या? अरे बस बस बस। अच्छा, कहाँ जा रहे हैं? उधर के उधर जाना चाहिए। चिल्ला देखिए राम बाबू, ओ हो, ये उधर दिखाइए जरा, उधर दिखाइए, हो जाए। ये देखिए यहाँ पे खुशी के मारे झूम रहे हैं, नाच रहे हैं। वाह वाह वाह, जय हो जय हो, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Karu बाबा की जय।
तो देखिए मनोरंजन हो गया सभी का, क्या कहना चाहेंगे? तो देखो यहाँ पे क्या नाम है सर आपका?
राम बाबू पलटूपुर से, I am Ram Babu dancer, post Lalauli, जिला फतेहपुर।
ji ji जी, कल मिलेंगे। ये देखो राम बाबू जी हैं और बढ़िया डांस करके दिखाया, दर्शकों को एकदम खुश कर दिया। और अब जो है नाव पूरी तरह भर गई है, ये घाट इसी तरह चलता है। इस समय हम लसड़ा घाट पे हैं और ये यमुना संगम है, ये आप देख सकते हैं यमुना नदी है ये, और ये केन नदी है, और यमुना केन का यही संगम है और यही लसड़ा घाट है जिसे लसड़ा घाट के नाम से जाना जाता है। तो कल यहाँ पे बहुत ज्यादा भीड़ होगी, उस पार उतर के सभी लोग जाएंगे जो भक्तगण हैं भंडारे में जाते हैं। और ये भंडारा 21वां भंडारा है, यानी कि 21 वर्ष हो गए भंडारे को होते हुए। और यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी भी मिली कि भंडारे से पहले यहाँ पे जो खेती होती थी, जो अनाज की पैदावारी थी वो बहुत कम होती थी, और जब से भंडारा होने लगा, जब से यहाँ भरपूर जो है खेती होती है, अनाज होता है, और सभी जो गांव हैं यहाँ पे सभी गांव के लोग पूरी तरह से खुश खुशहाल हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिली है और कल बहुत सारी जानकारियाँ हम वहाँ भी लेंगे जो भंडारा होता है।
वो तो यहाँ पे कम से कम 15 से 20 गांव के लोग इस पार से उतर के उस पार जाते हैं और उस पार से भी न जाने कितने। तो प्रधान जी ने यहाँ जानकारी दी कि पचासों गांव के यहाँ भक्तगण हैं जो भंडारे में आते हैं और प्रसाद पाते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे हरियाली है बढ़िया सा। एक टाइम में ऐसा होता है कि पानी ही पानी होता है और इस समय जो है हरियाली भी है, पानी भी है, सब कुछ है। देखिए दिखाइए जरा, ये बढ़िया सा यहाँ पे फूल है, ये लाई है जिसे सरसों भी कहते हैं, राई भी कहते हैं, पर हमारे उत्तर प्रदेश में लाई के नाम से जाना जाता है जो यहाँ पे ये खेती है। सर जी हैं, इनसे भी कुछ खास जानकारी लेते हैं। सर क्या नाम है आपका?
अभिषेक।
सबसे पहले यहाँ पे जब आज से 30-35 साल पहले हम भी सुनते आए हैं, यहाँ जब ब्रिज बनने का नाम लिया जाता था तो कहते थे बहुत बड़ी मछली पड़ी है।
जी जी। अब ये तो
तो ये बात क्या सर आपने सुनी है या नहीं?
नहीं नहीं, पुराने ही लोग ज़्यादा बता सकते हैं, ये बात सुनी तो नहीं है मैंने ये।
हाँ, ज्यादा दिन नहीं हुए, 20-25 साल पहले की बात है।
नहीं नहीं, मैंने नहीं सुनी, लेकिन खैर।
पर अब दो दो ब्रिज बन के तैयार हो गए, मछली कहाँ चली गई पता नहीं है। सही है।
<laughs> सही बात है।
अच्छा चलिए ठीक है, कल भंडारा है आपके यहाँ, और अच्छा आज कहाँ गए थे?
जी जी। आज हम गए थे कई लोगों को निमंत्रण देने आगे।
अच्छा, निमंत्रण के कार से ही गए थे।
जी जी जी।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये बताइए, यहाँ पे कई लोगों से हमने जानकारी ली और आपसे भी वही सवाल करेंगे कि भंडारे से पहले हम सुनते आए हैं, इसलिए खास करके इस पे हम आज डिस्कस कर रहे हैं कि भंडारे से पहले यहाँ पे खेती बहुत कमजोर होती थी
जी, पैसा सुना तो मैंने भी है कि पैदावार काफ़ी कम होती थी।
और जब से भंडारा होने लगा खेती यहाँ भरपूर होती है और गांव के लोग खुश खुशहाल हैं।
जी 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 जी। कारू बाबा की कृपा है, उस चक्कर से सभी के मुँह से सुना है कि ऐसा हो, अब ज़्यादा पैदावार होने लगी है।
जी। और अब जो आस्था है बढ़ती जा रही है हर साल लोगों की।
जी जी।
स्थान छोटा था पहले, कल हम आपको स्थान दिखाएंगे, वहां पे काफी जो है।
अब तो काफ़ी डेवलप होता चला जा रहा है, आगे और होता चला जाएगा।
अच्छा सर, भागवत कितनी दिनों से चल रही है?
1 तारीख से।
1 तारीख से। आज रामलीला है या कल होगा?
ये भंडारे का रात को होता है, 10 को भंडारा है कल के दिन, कल की रात को होगा रामलीला।
अच्छा, कल भंडारा है। तो कल भंडारा है, जैसा कि हमने पहले आप बात की इस विषय में। और हाँ, कल आएंगे, जरूर आएंगे, हम भी आएंगे।
आप भी तो आएंगे? जी जी
और यहाँ पे कल, अच्छा यहाँ तो कल बहुत ही भव्य भीड़ होने वाली और नाव में तो पड़ा पड़ी होने वाली,
जी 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 जी। हाँ हाँ, एक नाव नहीं कई नाव चलती है यहाँ से तो।
कई नाव चलेंगी।
जी जी
और यहाँ पे प्रशासन भी, जो हमारा चिल्ला पुलिस प्रशासन है, मौजूद रहेंगे ताकि यहाँ पे किसी भी तरह की अप्रिय घटना भी ना घट सके।
जी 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 जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ये खास जो है बहुत जरूरी है यहाँ पे ध्यान रखना, क्योंकि भक्तगण हैं और नए नए लोग आते हैं, हर लोग को तैरना नहीं आता है।
जी जी
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका, कल मुलाकात होगी।
जी, बिल्कुल मुलाकात होगी आपसे कल।
तो इस समय हम हैं लसड़ा घाट पे और यमुना और केन का यहाँ पे संगम है। और एक समय ऐसा होता है कि बाढ़ का अंबार होता है और ये केन नदी यमुना नदी का विकराल रूप देखने को मिलता है। यहाँ जल ही जल होता है, जिसकी तस्वीरें हमने आपको पिछले साल की भी दिखाई है और उससे पहले की भी तस्वीरें हमने अपने चैनल पे दिखाई है। इतनी भयंकर बाढ़ होती है कि यहाँ पानी के सिवा कुछ भी दिखाई नहीं देता है। और भी यहाँ पे देखिए, सभी यहाँ पे अभी इंतजार कर रहे हैं, नाव एक दो चक्कर आएगी और चलता ही रहता है काफ़ी, क्योंकि अब भंडारे का काम भी चल रहा है तो रात में भी कलाकार है, रामलीला वाले हैं या फिर दर्शक है, भक्तगण हैं, ऐसे सभी लोगों का आना जाना यहाँ से शुरू रहता है। और कल सुबह फिर हम आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाएंगे। इस समय जो है काफ़ी जो है देखिए यहाँ पे सर जी खड़े हैं, यहाँ दिखाइए जरा।
और उतरने के लिए उसी पार जाना है। और यहाँ देखिए माताएं बहनें सभी जो है ये यहाँ पे हैं। अब अच्छा सर, कहाँ से आए हुए हैं?
मैं जिला फतेहपुर।
अच्छा, यहीं जा रहे हैं कारू बाबा आज घूमने।
हाँ, घूमने यात्रा है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। गांव के जो क्षेत्र के महिलाएं हैं वो भी शाम को जाती हैं, जो कुछ भी सेवा वहाँ करने के लिए, जैसे पूड़ी है, इस तरह के हाथ बटाने के लिए बहुत सारे लोग यहाँ से पहुँचते हैं दूर दूर से।
बहुत जाते हैं, अवश्य जाते हैं।
तो चलते हैं और उम्मीद करते हैं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हमारे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे और हम आपको इसी तरह उत्तर प्रदेश की हर एक खबर आप तक पहुंचाते रहें। अगले वीडियो तक के लिए आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।